गाइस आज मैं पानीपुरी दुकान से वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ और यहाँ पे देखिए हमारा आहना खा रही है पानी पूरी। तो आहना इतना ज़्यादा पानी पूरी खाया, बाप रे मैं क्या बोलूँ। तो गाइस आज मैं घर से मतलब मायके से घर जा रही हूँ और यहाँ पे देखिए आहना का बदमाशी। आहना गुड मॉर्निंग, क्या कर रहे हो?
हाँ गुड मॉर्निंग पढ़ाई कर रही हूँ।
अच्छा क्या लिख रही है दिखाओ।
ये देखो।
ये देखो गाइस मेरा बेटी सुबह सुबह आज उठ के पढ़ रहा है, लिख रहा है ए बी सी डी।
मम्मा ये सुबह नहीं है, रात हो गया है।
रात हो गया है, अभी तक अंधेरा है, इसीलिए आहना बोल रही है कि रात हो गया है ना। आहना आर लिख के दिखा दो इधर,
इतना सुंदर
पूछो किधर है रुमाल।
नहीं है।
तो गाइस हम लोग घर आ चुके हैं। घर आने के टाइम में वीडियो नहीं बना पाया और मैं नहीं बनाया, उतना अच्छा भी नहीं लग रहा था। तो गाइस आके ये दूसरे दिन का वीडियो है जो कि आहना पढ़ाई कर रही है और देखिए यहाँ पे आहना कितना सुंदर से लिखने लगी। वाह वेरी गुड गर्ल। देखो गाइस पूरा ए बी सी डी लिख दिया मेरा बेटी ने। वाह।
तो आप लोग भी लिखना हाँ। जैसे।
तो गाइस आज मैं बोरोखा और बोरोखा का हस्बैंड अहाना सिंह जा रहे हैं एक दीदी के घर में। तो यहाँ पे देखिए गाइस अहाना चॉकलेट ढूंढ रही है इधर उधर, तो उसका चॉकलेट गुम गया है। तो गाइस हम लोग पहुँच गए। फिर पहुँचने के टाइम में वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि अहाना सोई हुई थे। फिर हम लोग मतलब यहाँ पे चाय वाय पी लिए और खूब सारे बातें किए और थोड़े देर बाद हम लोग खाना खाने लगे गाइस। तो देखिए गाइस सभी लोग यहाँ पे खाना खा रहा है और सच में खाना तो मैं क्या बोलूँ इतना टेस्टी था। और दीदी ने बनाई थी खास करके हमारे लिए, तो पुलाव बनाई थी और मतलब चिकन। तो सच में चिकन भी इतना टेस्टी था ना, सच में क्या बोलूँ मैं। मतलब मैं घर में बनाती हूँ तो उतना अच्छा नहीं होता है, दीदी ने बनाई थी, सच में कितना अच्छा था। और यहाँ पे देखिए ये रहा दीदी जो कि मतलब बेंगलोर गए थे। देखिए गाइस पहचाना होगा आप लोगों ने। तो हम लोग एक ही साथ गए थे घूमने के लिए, मतलब मैसूर प्लेस और क्या बोलता है बहुत जगह गए थे हम लोग घूमने के लिए। तो दीदी का दो बेटी भी है, एक है बेंगलोर में, बेंगलोर में ही पढ़ाई करती है और एक है डिब्रूगढ़ में। तो गाइस ये वाला भैया देखिए ये भी मेहमान है, मतलब हम लोगों का शाम का कलियाबर, कलियाबर से। तो यहाँ पे देखिए इतना हंसा रहा है, तो सभी लोग हंस रहे हैं। और यहाँ पे दीदी क्या क्या ला के दे रही है, कभी गुंदरुक का अचार तो बगड़ी का अचार, मतलब तो हम लोग तो खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं। और इधर है साइड में ये है दीदी का मम्मी, और उधर मतलब येलो टी शर्ट वाला है भैया, मतलब मैं तो दीदी और इस भैया ही बोलती हूँ, एक तरफ से जीजू होगा फिर भी मैं भैया बोलती हूँ। और यहाँ पे देखिए दीदी अपने हाथों से भी परोसने लगा, तो मुझे तो हो गया गाइस। और यहाँ पे देखिए सभी लोग दबा दबा के खा रहा है, मैं तो सबसे पहले दबा के खा लिया गाइस। पुलाव भी इतना टेस्टी था, क्या बोलूँ मैं सच में। और मतलब पोनी भी बनाया था अंडे, लेकिन मैं नहीं खाती हूँ, मैंने नहीं खाई। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। तो बाय बाय एवरीवन।